आम आदमी पार्टी के सी एम उम्मीदवार रिटायर्ड कर्नल ajay kothiyal ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के केदारनाथ दौरे को चुनावी दौरा बताते हुए ट्वीट किया है। उन्होंने पीएम मोदी से उत्तराखंड की जनता की तरफ से पांच सवाल पूछे। कोठियाल ने अपने ट्वीट में लिखा है कि वैसे तो पीएम मोदी धार्मिक यात्रा पर केदारनाथ आए थे, लेकिन केदारनाथ प्रांगण से उनका भाषण सुनकर लगा कि वो चुनावी यात्रा पर हैं, लिहाजा जनता की तरफ से पांच सवाल तो बनते ही हैं। उन्होंने पूछा, जिन तीर्थ पुरोहितों के समर्पण और आस्था की आपने बात कही है, उसमें उनके अधिकारों पर चोट करने वाले देवस्थानम बोर्ड पर आपने कुछ क्यों नहीं कहा। उन्होंने कहा कि पहली बार मंदिर परिसर में गर्भगृह के अंदर से दृश्यों को कैमरे के जरिए लाइव दिखाकर हजारों साल पुरानी परंपरा तोड़ी गई। पूछा कि क्या धामी सरकार के देवस्थानम बोर्ड द्वारा किया गया ये अपराध आपको स्वीकार है? अजय हमारे साथ लगातार लाइव बने हुए हैं। अजय, सी एम धामी से भी कई सवाल पूछ रहे हैं, पीएम मोदी से भी कई सवाल, ये कुल पांच सवाल के अगर हम बात कर रहे हैं, क्या इसको लेकर कोई प्रतिक्रिया आई है राज्य सरकार या किसी भी तरीके की प्रतिक्रिया?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि विपक्ष की ओर से, चाहे आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस हो, दोनों ही दलों की ओर से ये कहा गया कि मुख्य प्रधानमंत्री जब यहाँ उत्तराखंड आए तो वो एक तरह से धार्मिक पर्यटन के लिहाज से आए हैं और अपने आप को प्रायोजित किया उन्होंने, चूंकि दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव है और जो विकास के मुद्दे की बात की जा रही है वो विकास का मुद्दा आ, उनके कार्यकाल के दौरान नहीं है। कांग्रेस की ओर से कहा जाता है कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के कार्यकाल के दौरान नई केदारपुरी के निर्माण की प्रक्रिया शुरू की गई थी। आप अब आम आदमी पार्टी ने भी इस बात को लेकर के आरोप लगाया है और इस बात का को लेकर के प्रधानमंत्री को घेरा है, प्रदेश सरकार को घेरा है कि गर्भगृह में हजारों साल की ये परंपरा रही है कि पूजा अर्चना करने का जो प्रसारण है वो नहीं किया जाता है, गर्भगृह का जो लाइव है दृश्य वो नहीं दिखाया जाता है। जो लोग वहाँ पर आते हैं वही दर्शन करते हैं, पूजन करते हैं, धार्मिक अनुष्ठान करते हैं। ये ये लंबे समय से परंपरा चली आई। प्रधानमंत्री यहाँ आए, उन्होंने इस परंपरा को तोड़ा है और लाइव दिखा, दिखाया है, पूरे प्रसारण कराया गया है। इसको लेकर के आम आदमी पार्टी ने भी प्रदेश सरकार को और प्रधानमंत्री दोनों से सवाल किए हैं, उनको घेरा है। और जो सवाल की बात आप कर रही हैं कि तमाम ऐसी बातें भी कही है उन्होंने, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो, चाहे तीर्थ पुरोहितों का मामला हो, चाहे उत्तराखंड के लोगों की आस्था की भावना हो, उत्तराखंड के लोगों की जो उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री यहाँ कोई और बड़ी पैकेज की घोषणा कर सकते हैं, कई और विकास कार्यों की घोषणा कर सकते हैं, वो सारे कार्य उन्होंने नहीं किए। हाँ, इतना जरूर रहा कि प्रधानमंत्री ने यहाँ पर आकर के युवा वर्ग की सराहना की। उन्होंने ये कहा कि यहाँ के पानी को बर्बाद नहीं होने देंगे, यहाँ की पानी और यहाँ की जवानी जो है उत्तराखंड के ही काम आएगी।
हम्म चलिए ठीक है अजय,
उन्होंने तीर्थ पुरोहितों के इस बात को लेकर के कहा कि तीर्थ पुरोहित विषम भौगोलिक परिस्थितियों के बावजूद भी यहाँ पर काम करते हैं, लेकिन तीर्थ पुरोहितों की जो देवस्थानम बोर्ड को लेकर के मांग है उस पर कोई चर्चा नहीं की।
ठीक है अजय, चलिए हम्म ठीक है, आप नजर बनाए रखिएगा, आपसे आगे भी अपडेट्स लेते रहेंगे। बहरहाल शुक्रिया।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।